साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो हिन्दी लिखना सीखें स्पेशल वीडियो। हिन्दी लिखना सीखें स्पेशल वीडियो में हम आपको बहुत ही बारीकी से हिज्जे कर करके एक एक शब्द का, एक एक मात्रा का उच्चारण करके आपको हिंदी लिखना बताते हैं। आप भी अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे साथ साथ लिखिए, क्योंकि लिखना सीखने के लिए स्वयं से लिखना बहुत ज़रूरी होता है। सिर्फ वीडियो देख लेने से काम नहीं चलेगा। हिंदी पढ़ना सीखना वीडियो देखकर तो आसान है, लेकिन हिंदी लिखना सीखना वीडियो देखकर मुश्किल है। वीडियो भी देखिए आप और साथ में लिखने का अभ्यास कीजिए, आप बहुत ही जल्दी हिंदी सीख जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम एक कहानी लेकर आए हैं, छोटी सी कहानी है। कहानी का शीर्षक है डंडे की मदद से। तो पहले हम इस कहानी को पढ़ेंगे और उसके बाद में हम इसी कहानी को लिखकर हिंदी लिखना सीखेंगे। तो आइए पहले पढ़ लेते हैं। पढ़ेंगे। एक किसान किसी मेले से एक सुंदर गाय खरीद कर लौट रहा था। उसे रास्ते में एक डकैत मिला जिसके हाथ में एक लाठी थी। सुंदर गाय देखकर डकैत का मन लालच से भर गया। धमकाते हुए उसने किसान से कहा, यह गाय तो मेरी है, इसे छोड़ दे और रास्ता नाप। किसान ने डरकर गाय डकैत को दे दी। फिर किसान ने डकैत से कहा, तुमने मेरी जिंदगी भर की कमाई छीन ली है, अब मैं इतना शक्तिहीन हो गया हूँ कि चल भी नहीं सकता। अगर तुम मुझे सहारे के लिए अपना डंडा दे दो तो मैं घर चला जाऊंगा। डकैत ने किसान की बात मान ली। फिर किसान ने डंडे की मदद से अपनी गाय वापस ले ली। आइए अब हम इस कहानी को लिखें और हिंदी लिखना सीखें। सबसे पहला वाक्य था हमारा, एक किसान किसी मेले से सुंदर गाय खरीद कर लौट रहा था। तो इस वाक्य का सबसे पहला शब्द है एक। एक लिखेंगे हम लोग तो ए लिखेंगे, ए से एड़ी वाला, और क लिखेंगे, एक। ठीक है। एक किसान की, का के साथ ई का उच्चारण है लेकिन कम देर के लिए है, कम समय के लिए है, तो छोटी ई की मात्रा लिखी जाएगी। यदि हम का में बड़ी की मात्रा लिखें तो हो जाएगा की, उच्चारण हो जाएगा किसान। किसान गलत है, हमको लिखना किसान। तो का, का में छोटी की मात्रा की, सा, अब सा के साथ आ का उच्चारण आ, तो आ, सा में बड़े आ की मात्रा, सा और न, ना के साथ कोई उच्चारण नहीं तो ना खाली, खाली का मतलब इसमें कोई मात्रा नहीं। ठीक है, किसान, एक किसान, किसी, किसी। अब ध्यान दें, का के साथ भी ई का उच्चारण है, सी और सा के साथ भी ई का उच्चारण है, लेकिन का में उच्चारण कम देर के लिए है कि, और सा में उच्चारण अधिक देर के लिए है सी। ठीक है, तो कि का में छोटी की मात्रा, सी सा में बड़ी की मात्रा, लिख गया हमारा किसी। ठीक है, किसी मेले, ध्यान दें मेले, माँ के साथ भी ए का उच्चारण में, तो माँ में ए की मात्रा, और ले, ला के साथ भी ए का उच्चारण तो ला में भी ए की मात्रा, मेले, किसी मेले। अगला शब्द है से। अब से ए, सा के साथ भी ए का उच्चारण तो सा में भी ए की मात्रा, मेले से। एक, फिर लिखेंगे एक, ए और क, एक, जैसे हमने यहाँ पे एक लिखा, एक सुंदर, सुंदर लिखेंगे, सुंदर, सु, सा के साथ ऊ का उच्चारण कम देर के लिए सु, तो सा में छोटे ऊ की मात्रा, और आधा ना। जब किसी शब्द का अक्षर का उच्चारण, जब किसी अक्षर का उच्चारण बहुत कम समय के लिए होता है तो उस अक्षर को आधा लिखते हैं। तो यहाँ पर सुन न बहुत कम देर के लिए है तो आधा ना, सुन, द और अदर, दा के साथ कोई उच्चारण नहीं और रा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो दा भी खाली रा भी खाली, लिख गया हमारा सुंदर। ठीक है, सुंदर। गाय, गा, गा के साथ आ का उच्चारण तो गा में बड़े आ की मात्रा, और या, या के साथ कोई उच्चारण नहीं तो या खाली, तो हो गया या, गाय। गाय खरीद, ख, खा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो खा खाई लिखा जाएगा। अगला है री, ख री, री, रा के साथ ई का उच्चारण देर तक तो बड़ी ई की मात्रा, खरी, द, दा के साथ कोई उच्चारण दा खाली, तो हो गया खरीद। ठीक है, यदि हम रा में छोटी की मात्रा लिख दें, गलती से रा में छोटी की मात्रा लिख दें तो हो जाएगा खरीद, खरीद गलत हो जाएगा, हमको लिखना है खरीद, तो रा में बड़ी की मात्रा ही लिखी जाएगी। ठीक है, खरीद कर, कर, का और रा कर, बहुत ही सरल शब्द, अमात्रिक शब्द यानी कि बिना मात्रा का शब्द, का और रा कर। लौट, लौ, अब ध्यान दें आप, ला, लौ, ला के साथ औ का उच्चारण लौ, तो ला में औ की मात्रा, ला के साथ औ का उच्चारण है तो ला में औ की मात्रा। ट, टा के साथ कोई उच्चारण नहीं, टा खाली, लौट। रहा, रा, रा, रा के साथ कोई उच्चारण नहीं। हा, हा के साथ आ का उच्चारण तो हा में आ की मात्रा, बड़े आ की मात्रा हो गया रहा। था, था के साथ आ का उच्चारण तो था में आ की मात्रा था, विराम लिख देंगे, ठीक है, था। अगला शब्द है उसे। उसे रास्ते में एक डकैत मिला। उसे, उ, छोटा उ लिखेंगे क्योंकि कम देर के लिए है, उ से, उसे, ठीक है, छोटा उ, उसे, से, सा के साथ ए का उच्चारण तो सा में ए की मात्रा हो गया उसे। रास्ते, ध्यान दें, रास्ते, रा, रा के साथ आ का उच्चारण तो रा में बड़े आ की मात्रा, सा का उच्चारण बहुत कम देर के लिए तो आधा सा, रास्ते, ता के साथ ए का उच्चारण तो ता में ए की मात्रा, रास्ते में, में लिखेंगे, में, माँ के साथ ए का उच्चारण तो माँ में ए की मात्रा, और में जब भी लिखते हैं हम तो अनुस्वार बिंदु अवश्य लिखते हैं, ठीक है। में, एक, एक, जैसे कि हमने यहाँ पर ए लिख, एक लिखा, ऐसे ही यहाँ पर एक लिखा जाएगा, ए और का एक, एक डकैत, डकैत, ड लिखेंगे पहले, ड, ड कै, कै, का के साथ ऐ का उच्चारण तो का में ऐ की मात्रा, डकैत, त, ता के साथ कोई उच्चारण नहीं, ता खाली, डकैत। मिला, मिला, में, माँ के साथ ई का उच्चारण कम देर के लिए तो छोटी ई की मात्रा में, ला, ला के साथ आ का उच्चारण तो ला में, ला में बड़े आ की मात्रा ला, मिला, ठीक है। मिला के बाद में लिखेंगे जिसके हाथ में एक लाठी थी, जिसके, जी, जा के साथ ई का उच्चारण और कम देर के लिए तो जा में छोटी ई की मात्रा जी, स, जिस के, का के साथ ए का उच्चारण तो का में ए की मात्रा हो गया, जिसके हाथ में, हा, हा लिखेंगे, हा, हा में बड़े आ की मात्रा हा, थ, थ, था के साथ कोई उच्चारण नहीं, था खाली, हाथ में, में लिखेंगे माँ, माँ के साथ ए का उच्चारण में, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि मैं जब भी लिखेंगे तो अनुसार बिंदु लिखेंगे, तो यहाँ अनुसार बिंदु भी लिख रहे हैं। में, जिसके हाथ में एक, एक लिखेंगे, एक जैसे हमने यहाँ पे लिखा, यहाँ लिखा, यहाँ लिखा, ठीक है। एक शब्द हम चौथी बार लिख रहे हैं इतनी देर में, ए और क, एक लाठी, ला, ला के साथ आ का उच्चारण तो ला में आ की मात्रा, ला ठी ठी, ठा के साथ ई का उच्चारण तो ठा में बड़ी की मात्रा लाठी, क्योंकि ठी देर तक उच्चारण है, लाठी, ठीक है, लाठी थी। अब था, था के साथ ई का उच्चारण थी और देर तक है तो बड़ी की मात्रा थी, लाठी थी, विराम लिख देंगे। आगे लिखेंगे सुंदर, सुंदर लिखेंगे, सुंदर गाय देखकर डकैत का मन लालच से भर गया। लिखेंगे सुंदर, सुंदर हम पहले भी लिख चुके हैं एक बार, यहाँ पे लिख चुके हैं हम लोग, इसी तरह लिखा जाएगा। सा, सा में छोटे उ की मात्रा सु, आधा ना, दा और आदर, सुंदर गाय, सुंदर गाय, गाय लिखेंगे गा और गा में बड़े आ की मात्रा, क्योंकि यहाँ पे हम गाय लिख चुके हैं पहले एक बार, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। गा, गा में बड़े आ की मात्रा और या गाय, सुंदर गाय देख कर, देख कर लिखेंगे हम लोग दे, दा के साथ ए का उच्चारण तो दा में ए की मात्रा, और ख, खा के साथ कोई उच्चारण तो खा खाली, देख कर, क और आ कर, ना ही का के साथ कोई अलग से उच्चारण, ना ही रा के साथ कोई उच्चारण, तो दोनों शब्द ऐसे ही लिख दिए, बिना मात्रा के ही लिख दिए जाएंगे। तो हो गया है देख कर, देख कर, देख कर डकैत का मन, डकैत हमने यहाँ पे लिखा है, इसी तरह से डकैत यहाँ लिख देंगे। ड और का, का के साथ ऐ का उच्चारण डकै और त, डकैत, त खाली, डकैत का, का के साथ आ का उच्चारण तो का में बड़े आ की मात्रा का, मन, मा और ना मन, बहुत ही सरल शब्द, अमात्रिक शब्द मन, ना ही माँ में कोई मात्रा और ना ही ना में कोई मात्रा, हो गया मन का मन। लालच, अब ध्यान दें, लालच, ला, ला के साथ आ का उच्चारण है ला, और फिर है लच, ना ही ला के साथ कोई उच्चारण, ना ही ना ही चा के साथ कोई उच्चारण, हो गया लालच। से, से, सा के साथ ए का उच्चारण तो सा में ए की मात्रा से, भर गया, भर, भा और भर, भारा भर, अमात्रिक शब्द, बहुत ही सरल शब्द, भा और भर, ठीक है, भर गया, ग, ग लिखेंगे और या लिखेंगे, या में बड़े आ की मात्रा हो गया गया, ठीक है, लालच से भर गया, विराम लिख देंगे। आगे लिखेंगे धमकाते, धमकाते हुए उसने किसान से कहा, धम, धा और मा धम, काते, का, का के साथ आ का उच्चारण तो का में बड़े आ की मात्रा, ते, ता के साथ ए का उच्चारण तो ता में ए की मात्रा, हो गया धमकाते, धमकाते हुए, हुए लिखेंगे ह, हा के साथ का का उच्चारण है हु, ऊ का उच्चारण है और कम देर के लिए है, तो जो कम देर के लिए है तो छोटे ऊ की मात्रा लिखी जाएगी, हु, ए, ए लिखेंगे ए, ठीक है, हुए, धमकाते हुए उसने, उस, उस लिखेंगे उ और सा उस ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा उसने, किसने? उसने, डकैत ने, यानी कि उसने किसान से कहा। किसान, किसान हम पहले भी लिख चुके हैं, लिखेंगे क और का में छोटी की मात्रा की सा, सा में बड़े की मात्रा सा और न, किसान से, से सा के साथ ए का उच्चारण तो सा में ए की मात्रा से, कहा, कहा, क खाली यानी का में कोई मात्रा नहीं, हा, हा, हा के साथ आ का उच्चारण तो हा में बड़े आ की मात्रा कहा। उस धमकाते हुए उसने किसान से कहा, यह गाय तो मेरी है। यह, या और हा, यह, या और हा, यह गाय, गाय जैसे हमने पहले भी लिखा है यहाँ पे गाय, इसी तरह यहाँ लिखेंगे गाय। गा, गा में बड़े आ की मात्रा गा और या, गाय। तो, तो ता के साथ ओ का उच्चारण तो ता में ओ की मात्रा तो। मेरी, में, माँ के साथ ए का उच्चारण तो माँ में ए की मात्रा। री, री, रा के साथ ई का उच्चारण और देर तक है री, तो रा में बड़ी की मात्रा मेरी है। हा के साथ ऐ का उच्चारण तो हा में ऐ की मात्रा मेरी है। यह गाय तो मेरी है, इसे छोड़ दे। इसे, ई, ई लिखेंगे और सा, सा के साथ ए का उच्चारण इसे, तो सा में ए की मात्रा इसे छोड़ दे, छो, छा के साथ ओ का उच्चारण तो छा में ओ की मात्रा छोड़, ड़ा के साथ कोई उच्चारण नहीं, ड़ा खाली, ठीक है, छोड़ दे, दे, दा के साथ ए का उच्चारण तो दा में ए की मात्रा दे, छोड़ दे, इसे छोड़ दे। और, औ, औरत वाला औ लिखेंगे, औ और रा, रा खाली, कोई मात्रा नहीं रा के साथ, और, और रास्ता नाप, रास्ता नाप यानी कि रा, रा के साथ बड़े आ का उच्चारण रा, स, स बहुत कम देर के लिए सा का उच्चारण तो आधा सा, रास्ता, ता के साथ आ का उच्चारण ता में आ की मात्रा, ठीक है, रास्ता। नाप, ना, ना के साथ आ का उच्चारण तो ना में बड़े आ की मात्रा, और प, पा के साथ कोई उच्चारण तो पा खाली, नाप और रास्ता नाप, ठीक है।
अगला शब्द है, किसान ने डरकर गाय डकैत को दे दी। किसान, जैसे कि हम पहले भी किसान लिख चुके हैं कई बार, अब हम फिर से किसान लिखेंगे। क, का में छोटी की मात्रा की, सा, सा में बड़ा की मात्रा और न, किसान ने, ने लिखेंगे, ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा ने। किसान ने डर कर, डर, डा और रा, बहुत ही सरल शब्द, डर कर, का और रा कर, ना ही डा के साथ कोई उच्चारण है तो डा खाली, और रा के साथ भी कोई उच्चारण नहीं, रा भी खाली, का के साथ कोई उच्चारण नहीं, का भी खाली, और फिर रा के साथ कोई उच्चारण नहीं है तो रा भी खाली। सीधे सीधे लिख दिया जाएगा ड रा डर, का रा कर, डर कर। किसान ने डर कर गाय, गाय जैसा कि हम पहले भी लिख चुके हैं, गाय लिख देंगे सीधे सीधे, गा, गा में बढ़िया की मात्रा और या गाय, डकैत को दे दी। डकैत भी हम कई बार लिख चुके हैं तो फिर हम डकैत इसी तरह लिख देंगे, ड और का, का में ऐ की मात्रा कै और त, डकैत को, का के साथ ओ का उच्चारण तो का में ओ की मात्रा को, दे दी, दे, दा के साथ ए का उच्चारण तो दा में ए की मात्रा दे, और फिर दी, दा के साथ ई का उच्चारण तो दा में बड़ी ई की मात्रा दी, दे दी। फिर अब क्या है, फिर, फी, फा के साथ ई का उच्चारण लेकिन कम देर के लिए तो फा में छोटी की मात्रा और र, फिर, फिर किसान ने, किसान इसी तरह लिखेंगे जैसे हम पहले के लिख चुके हैं कई बार, का, का में छोटी की मात्रा की, सा, सा में बड़िया की मात्रा और न, किसान ने, ना, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा, किसान ने डकैत से कहा, डकैत जैसे हमने यहाँ पर डकैत लिखा है इसी तरह से यहाँ पर हम डकैत लिख देंगे, ड और का, का में ए की मात्रा और त, डकैत से, सा के साथ ए का उच्चारण तो सा में ए की मात्रा से, ठीक है, से कहा, कहा, क और हा, का लिखेंगे, खा, का खाली क्योंकि का के साथ कोई उच्चारण नहीं है, का हा, हा के साथ आ का उच्चारण तो हा में आ की मात्रा कहा, बढ़िया की मात्रा कहा। किसान ने डकैत से कहा, तुमने मेरी जिंदगी भर की कमाई छीन ली है। तुमने, तू, ता के साथ ऊ का उच्चारण कम देर के लिए है, तू, म, तुम, ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा, तुमने। यदि हम गलती से ता में बड़े ऊ की मात्रा लिख दें तो हो जाएगा तुमने, तुमने गलत हो जाएगा। हमको चाहिए तुमने और तुम के लिए छोटी ऊ की छोटे ऊ की मात्रा लिखी जाएगी जो लिखी है यहाँ पे, ठीक है। तुमने मेरी, में, माँ के साथ ए का उच्चारण तो में, री, रा के साथ ई का उच्चारण तो बड़ी ई का उच्चारण तो बड़ी ई की मात्रा, मेरी। जिंदगी, जिन, जिन यानी कि जा के साथ ई का उच्चारण है कम देर के लिए तो जा में छोटी की मात्रा। अगला उच्चारण है आधे ना का, जिन, क्योंकि जो अक्षर कम देर के लिए उच्चारण किया जाता है उसे आधा लिखते हैं, तो यहाँ पर ना बहुत कम देर के लिए उच्चारित हो रहा है तो आधा ना, जिन और द, जिंद गी, गा के साथ ई का उच्चारण देर तक तो गा में बड़ी ई की मात्रा। जिंदगी भर, भारा भर, बहुत ही सरल शब्द, भा और भर, जिंदगी भर की, की लिखेंगे, की, का के साथ ई का उच्चारण तो का में बड़ी ई की मात्रा, की, जिंदगी भर की कमाई, कमाई, क, का के साथ कोई उच्चारण नहीं तो का खाली, माँ, माँ के साथ आ का उच्चारण तो माँ में बड़े आ की मात्रा, माँ, ई, ई देर तक है तो बड़ी ई लिखेंगे, ठीक है। कमाई, जिंदगी भर की कमाई छीन ली है, छी, छी, छा के साथ ई का उच्चारण तो छा में बड़ी ई की मात्रा, छी, और न, ना के साथ कोई उच्चारण तो ना खाली, छीन ली, ला के साथ ई का उच्चारण तो ला में बड़ी ई की मात्रा ली है, है, हा के साथ ऐ का उच्चारण तो हा में ऐ की मात्रा, छीन ली है, ठीक है, छीन ली है, विराम लिख देंगे। अब मैं इतना शक्तिहीन हो गया हूँ। अब अ और ब, अब आ के साथ कोई उच्चारण, बा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो हो गया अब। बहुत ही सरल शब्द, अमात्रिक शब्द। अब मैं, मैं, माँ के साथ ऐ का उच्चारण, मैं, माँ के साथ ऐ का उच्चारण तो माँ में ऐ की मात्रा। मैं और मैं जब भी आप लिखें तो अनुसार बिंदु अवश्य लिखें, ठीक है। तो मैं में ऐ की, माँ में ऐ की मात्रा और साथ में अनुसार बिंदु हो गया मैं। अब मैं इतना, ई इमली वाला ई छोटी, ठीक है, ई त इत ना, ना के साथ आ का उच्चारण तो ना में बढ़िया की मात्रा, इतना। शक्तिहीन, शक्तिहीन, श, श लिखेंगे और आधा का शक्ति, ता के साथ ई का उच्चारण कम देर के लिए तो ता में छोटी की मात्रा। जैसा कि हम पहले भी आपको बहुत बार बता चुके हैं कि यदि किसी अक्षर में छोटी की मात्रा लिखी हो और उससे पहले कोई आधा अक्षर हो तो उस आधे अक्षर से भी पहले छोटी की मात्रा लिखी जाती है, लेकिन पढ़ी पूरे अक्षर पे जाती है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे हम लिखेंगे छोटी की मात्रा, लेकिन पढ़ेंगे ता के साथ। हो गया शक्ति हीन, ही, हा के साथ ई का उच्चारण देर तक तो हा में बड़ी की मात्रा, और फिर न, न, ना खाली, ना के साथ कोई उच्चारण नहीं होता हो रहा है तो ना खाली हो गया।
शक्तिहीन, ठीक है, शक्तिहीन हो, हो हा के साथ ओ का उच्चारण तो हा में ओ की मात्रा हो गया, गया ग और या, या में बड़े आ की मात्रा गया, ठीक है, गया हूँ, हूँ लिखेंगे अब, हूँ, हा के साथ काय का उच्चारण हो रहा है, ध्यान से सुने, हूँ, ऊ का उच्चारण हो रहा है, देर तक हो रहा है हूँ, तो हा में बड़े ऊ की मात्रा। अब फिर से ध्यान से सुने, हूँ यानी नाक से उच्चारण हो रहा है। अब ये हु लिखा है, हु, अब हमको हूँ करना है, हूँ के लिए चंद्र बिंदु इसके ऊपर लिखेंगे, ठीक है, हूँ, ठीक है, हो गया हूँ कि, कि लिखेंगे, शक्तिहीन हो गया हूँ कि। यहाँ पर हमने की लिखा था, कहाँ पे ये की लिखा था, का में बड़ी की मात्रा की। अब हम का में छोटी ई की मात्रा लिखेंगे तो होगा कि, ठीक है, हो गया हूँ कि चल भी नहीं सकता, चल, बहुत ही सरल शब्द और अमात्रिक शब्द, चा और ला, चल, ठीक है, चल भी, भा के साथ ई का उच्चारण तो भा में बड़ी की मात्रा भी नहीं, न ही, यहाँ भी हा के साथ ई का उच्चारण है तो हा में बड़ी ई की मात्रा और साथ में अनुस्वार बिंदु भी है, ठीक है। नहीं सकता, सक, सा और का सक, ता, ता के साथ आ का उच्चारण तो ता में बड़े आ की मात्रा, सकता, चल भी नहीं सकता। अगर, अगर लिखेंगे, अगर छोटा आ और गा अग और अगर, अगर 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 मुझे, अगर मुझे म, माँ के साथ का का उच्चारण है ऊ का मुँह, और कम देर के लिए है मुझे, झा, झा के साथ ए का उच्चारण तो झा में ए की मात्रा मुझे। यदि हम गलती से माँ में बड़े ऊ की मात्रा लिख दें तो हो जाएगा मुझे, मुझे गलत हो जाएगा, हमको लिखना है मुझे, तो माँ में छोटे ऊ की मात्रा मुझे। सहारे के लिए, सहारे, स, अगर तुम है, यहाँ पे तुम भूल गए थे, माफ करना, अगर तुम मुझे, ठीक है, तुम मुझे सहारे, स, हा, हा के साथ आ का उच्चारण सहा, ठीक है, सहारे, रे, रा के साथ ए का उच्चारण सहारे, सहारे के लिए, के, का के साथ ए का उच्चारण तो का में ए की मात्रा के, लिए, ली, ली, ला के साथ ई का उच्चारण कम देर के लिए, ला में छोटी की मात्रा ली, ए, ए लिखेंगे, ठीक है, सहारे के लिए अपना, आप अप, आ और पा अप, ना, ना के साथ आ का उच्चारण तो ना में बड़े आ की मात्रा, अपना। डंडा, डंडा, डंडा लिखेंगे डा और डा में अनुस्वार बिंदु डन, और डा, डा के साथ आ का उच्चारण तो डा में बड़े आ की मात्रा, डंडा। मुझे दे दो, डंडा मुझे दे दो। मुँह, माँ में ऊ का उच्चारण मुँह कम देर के लिए है तो छोटे ऊ की मात्रा मुँह, झे, झा के साथ ए का उच्चारण, ठीक है। मुझे दे दो, दे, दा के साथ ए का उच्चारण तो दा में ए की मात्रा, दो, अब दा के साथ ओ का उच्चारण तो दा में ओ की मात्रा, हो गया दे दो। तो अब ता के साथ ओ का उच्चारण है तो ओ, ता में भी ओ की मात्रा, दे दो तो मैं, मैं लिखेंगे, मैं जैसा कि हमने पहले भी लिखा है मैं यहाँ पे, इसी तरह मैं लिखेंगे माँ और माँ में ऐ की मात्रा साथ में अनुस्वार बिंदु। मैं अपने घर चला जाऊंगा, अपने आ और पा अप ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा, अपने घर, घ और रा, घर, चला, चला, च, चा खाली, चा के साथ कोई उच्चारण नहीं, ला, ला के साथ आ का उच्चारण तो ला में बड़े आ की मात्रा, चला, जाऊंगा, जाऊंगा, जा, जा के साथ भी आ का उच्चारण है, जा में आ की मात्रा, जा ऊ, ऊ बड़ा ऊ लिखा जाएगा और चंद्र बिंदु भी लिखी जाएगी। गा, गा के साथ आ का उच्चारण तो गा में आ की मात्रा, जाऊंगा, चला जाऊंगा, विराम लिख देंगे। आगे लिखेंगे डकैत ने किसान की बात मान ली। डकैत, डकैत हम पहले लिख चुके हैं, इसी तरह लिख लेंगे ड और का, का में ऐ की मात्रा डकै और त, डकैत ने, ना के साथ ए का उच्चारण तो ना में ए की मात्रा ने, किसान, किसान, क, का में छोटी की मात्रा की, सा, सा में बड़े की मात्रा सा और न, किसान की, का के साथ ई का उच्चारण तो का में बड़ी की मात्रा की। बात, बा, बा के साथ आ का उच्चारण तो बा में बड़े आ की मात्रा, त, ता के साथ कोई उच्चारण नहीं, ता खाली, ठीक है। बात मान ली, मान, माँ, माँ के साथ आ का उच्चारण तो माँ में बड़े आ की मात्रा और न, मान, ना खाली, ना के साथ कोई उच्चारण नहीं तो ना खाली, मान ली, ला के साथ है ई का उच्चारण तो ला में बड़ी ई की मात्रा ली, किसान की बात मान ली। फिर फिर लिखेंगे फिर, फी, फा के साथ ई का उच्चारण कम देर के लिए है तो फा में छोटी की मात्रा फी और रा खाली, रा के साथ कोई उच्चारण नहीं तो रा खाली। फिर, फिर किसान ने, यहाँ पर विराम लिख देंगे, मान ली। फिर किसान ने की, यहाँ पर जैसा कि हमने यहाँ किसान लिखा है, का, का के साथ छोटी की मात्रा की और सा, सा में बड़िया की मात्रा और न, किसान ने, ना के साथ एक का उच्चारण तो ना में एक की मात्रा, किसान ने। डंडे, डंडे लिखेंगे, डंडे, ड, डा में अनुस्वार बिंदु, फिर ड, डा के साथ ए का उच्चारण डे, तो डा में ए की मात्रा, डंडे की, का के साथ ई का उच्चारण तो का में बड़ी की मात्रा की। मदद, ध्यान दें, मदद, म, माँ के साथ कोई उच्चारण नहीं, द, दा के साथ भी कोई उच्चारण नहीं, फिर दूसरा दा है उसके साथ भी कोई उच्चारण नहीं, हो गया म the the दद, मदद, मदद। से, सा के साथ ए का उच्चारण तो सा में ए की मात्रा से। किसान ने डंडे की मदद से अपनी, अप छोटा आ लिखेंगे और पा अप, नी, ना के साथ ई का उच्चारण देर तक है नी, तो ना में बड़ी की मात्रा अपनी। गाय, गाय, गा, जैसा कि हम पहले भी गाय लिख चुके हैं, गा, गा में बड़ा की मात्रा गा और या, गाय। वापस, वा, वा के साथ आ का उच्चारण तो वा में बड़े की मात्रा वा, पा सा पस, पा के साथ कोई उच्चारण नहीं, सा के साथ कोई उच्चारण नहीं, वापस। ले ली, ले, ला के साथ ए का उच्चारण तो ला में ए की मात्रा और ली, ला के साथ ई का उच्चारण तो ला में बड़ी ई की मात्रा, ले ली, विराम लिख देंगे। फिर किसान ने डंडे की मदद से अपनी गाय वापस ले ली। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिंदी लिखना सीखा। हमने आपको बहुत ही बारीकी से हिंदी लिखना बताया है। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और हमारे बहुत से साथी हैं जो लगातार हमारे वीडियो देख रहे हैं लेकिन अभी तक उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो दोस्तों आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने अपने चैनल पर बहुत ही सरल और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से आप लोगों को हिंदी लिखना पढ़ना बताया है। तो जिन साथियों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनको धन्यवाद, और जो साथी अभी अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको भी बारंबार धन्यवाद। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।